उसके यहाँ पे ग्राहक का कहना यह है कि चलते चलते अपने आप ही बंद हो गई थी, उसके बाद में फिर ऑन नहीं हुई है। तो क्या रीज़न हो सकता है मैं आपको बताऊंगा। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं ये कंप्लीट पीसीबी, ये इसका फ्रंट पैनल होता है और ये इसका बैक पैनल होता है। अब जो फ्रंट पैनल होता है यहाँ तो हमारा सारा कंट्रोलिंग सिस्टम होता है, जैसे कंट्रोलिंग जैसे कि अपना टाइमर भरना ये सारी चीज़ का, ठीक है, ये पावर का हो गया या ये पावर का हो गया। वैसे तो पावर का इधर से होगा क्योंकि सीधा हाथ की तरफ होता है इसमें पावर, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं सीधा हाथ की तरफ पावर मिलेगा ये वाला बटन। अब इसमें क्या प्रॉब्लम है, ये बिल्कुल डेड हो चुकी है। तो डेड में कंडीशन में सबसे पहले हमें ये देखना होता है कि इसके अंदर काफ़ी सारे कनेक्टर लगे हुए हैं। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो ये भी है, ये भी है, ये भी है और ये भी है, और फाइनली एक कनेक्शन यहाँ है। तो रेड कलर का जो कनेक्शन देख रहे हैं ना, ये वाला कनेक्शन जो है यहाँ पे, ये हमारा पावर का कनेक्शन दे रखा है। अब हमें पता कैसे लगा, पता कैसे लगा तो हमें सबसे पहले या तो देख लेना है, या तो उसके अंदर ट्रांसफार्मर लगा मिलेगा या ब्रिज रेक्टिफायर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ब्रिज रेक्टिफायर लगा हुआ है और इस ब्रिज रेक्टिफायर से जो दोनों पिनें हैं बीच वाली वो हमारी इस पे पॉइंट पे गई हुई हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इस पे मेन लाइन देंगे इस वाले पॉइंट्स पे। तो जब हम इसे ऑन करके चेक करेंगे तो यहाँ पे दे दें। वैसे तो मोस्टली जो रेड कलर का होता है ना वो इसी का ही होता है पावर का, ये पहचान है इसकी। तो लाइन दी, लाइन देने के बाद अब हम इसे यहाँ से ऑन करते हैं तो हमारा कुछ भी यहाँ पे देख सकते हैं कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ रहा। मैं ये देख लेता हूँ एक बार चेक करके, सही लगे हुए हैं। मैं एक बार इसको टच भी करके देख लेता हूँ, ये देखिए लाइन है तो मैंने लगा दिया यहाँ पे, ये देखिए कोई भी फ़र्क नहीं पड़ा है। और जो हमारी ये है पीसी बिल्कुल बंद है, ये देखिए। तो सबसे पहले जो है ना अब हम ये देखेंगे कि इसके अंदर सप्लाई कौन सी है। एक होती है लीनियर सप्लाई, एक होती है एसएमपीएस सप्लाई। लीनियर सप्लाई किसे बोलते हैं, जिसके यहाँ पे एक छोटा ट्रांसफार्मर लगा दिया जाता है, उसमें प्राइमरी और सेकेंडरी होते हैं, उसे लीनियर सप्लाई बोलते हैं। इसे बोलते हैं एसएमपीएस सप्लाई। एसएमपीएस सप्लाई में क्या ब्रिज रेक्टिफायर लगा, मेन फिल्टर कैपेसिटर लगा और यहाँ पे मेन आईसी लगी जो कि हमारी इसकी ड्राइवर आईसी होती है, और फिर एसएम ट्रांसफार्मर। और ये दोस्तों इन्वर्टर बेस्ड टेक्नोलॉजी पे है, यानी कि बीएलडीसी मोटर चलाने के लिए आप देख सकते हैं आईपीएम लगा हुआ है इसके अंदर भी। तो यहाँ पे आईपीएम लगा हुआ है, किसी में आईपीएम होता है, किसी में नहीं होता है, किसी में एससीआर होता है, लेकिन इसमें आईपीएम लगा हुआ है। अब हमें क्या करना है दोस्तों, पहले तो इस फिल्टर कैपेसिटर की Voltage चेक करनी है। उसके बाद यहाँ पे जो सेकेंडरी सेक्शन में जो Voltage का कैपेसिटर दे रखा है ये देख सकते हैं 35 वोल्ट सिक्सटी एट्टी वाला यूएफ का ये Voltage है, इसको चेक करना है। तो हम इस पर चेक करेंगे, फिर इस पर चेक करेंगे, या इस पर चेक कर लो या इस पर चेक कर लो। मतलब अगर इस पर आ रही है तो इस पर भी आनी चाहिए, अगर इस पर नहीं आ रही तो इस पर भी देखनी है आपको। तो चलिए वो चीज़ चेक करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ से इसे खोल लेते हैं। देखिए हमने खोल लिया है। अब हमें दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे टूटी, हमें ऐसा लग रहा है कि जैसे यहाँ से पीसीबी टूटी पर ये टूट नहीं रही है। सबसे पहला जो ऑपरेशन करना है हमें इसमें किस चीज़ का करना है, कटिंग ले, यहाँ पे हमें कटिंग करनी है। तो यहाँ से हम पहले तो वायर हटा लेते हैं ये।
इसके अंदर कोई फ्यूज़ वगैरह नहीं दे रखा है, सीधा डायरेक्ट है। अब आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ से देखिए, यहाँ से आपको दो दो लाइन कटिंग करनी है। मैं यहाँ से दो लाइन की कटिंग करता हूँ, एक तो इसके नीचे से, यहाँ से, ठीक है, और एक फिर इस कैपेसिटर के यहाँ पे। सब तो उसमें हमारा क्या होगा, एस एम पी एस हमारी क्लियर हो जाएगी कि हाँ भाई इसकी एस एम पी एस ख़राब है या सही है, जो भी है, तो वो क्लियर हो जाएगी। तो हम इस मेन फिल्टर कैपेसिटर आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका निगेटिव दे रखा है, इधर पॉजिटिव दे रखा है बाकी। तो हम इसके बिल्कुल यहाँ और यहाँ पे कटिंग करेंगे, क्योंकि अगर हम इसके यहाँ से ग्लू छुटाने लग जाएँ तो काफ़ी टाइम हो जाएगा और ग्लू जल्दी से नहीं छुटती है, काफ़ी ज़्यादा हार्ड होती है। तो उस चीज़ के लिए हम Voltage चेक कर लेंगे। वैसे आप इसको Voltage को ऊपर से भी चेक कर सकते हो। कैसे, यहाँ से आप देख सकते हैं ये पॉइंट्स दे रखे हैं, एक पॉइंट यहाँ आ रहा है और एक पॉइंट इधर गया हुआ है। या आप ये जो ब्रिज रेक्टिफायर देख रहे हैं इसके दोनों तरफ भी चेक कर सकते हो, सबसे लास्ट में और सबसे पहले। तो अब हमें करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे कटिंग करेंगे, क्योंकि उसमें आपका जो है ना डाउट सारा क्लियर हो जाएगा। तो हम यहाँ पे दोस्तों क्या करते हैं, कटिंग करते हैं इसकी। अब हमने दोस्तों डीसी एसी दोनों तरफ चेक करना है, क्योंकि दोस्तों जब हमारी दोनों सेक्शन क्लियर हो जाएंगे जब भी हमारा ये पीसीबी जो है ना चल पाएगी। अगर ये सेक्शन क्लियर नहीं है तो पीसीबी नहीं चलेगी हमारी। तो यहाँ से हम इसको कट करते हैं, ठीक है। अब हम इसे कट करेंगे यहाँ से, एक कट करेंगे हम यहाँ पर इस। अब इसको हम यहाँ से बाहर निकाल लेते हैं, आप देख सकते हैं आसानी से निकल जाएगा ये। तो देख सकते हैं फिल्टर कैपेसिटर दोनों लैग हैं यहाँ पे और एक हमारा इधर की तरफ। तो यहाँ पे थोड़ा सा और करना पड़ेगा, एक लैग थोड़ा सा इधर की तरफ है इसमें। इस तो हो सकता है चेक पर, लेकिन कठिनाई आएगी। तो हमने यहाँ से कट कर लिया है ये। तो यहाँ से अभी इसको जो है ना हम सफा कर लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ से जो है ग्लू साफ कर लेते हैं हम। हमें ग्लू साफ करनी होगी दोनों तरफ से, जिससे कि हमारा जो है फिल्टर कैपेसिटर की जो है ना Voltage चेक हो पाए। यहाँ पे डीसी लो Voltage आएंगी और बड़े वाले पे हाई Voltage आएंगी।
तो हमारे जो है यहाँ पे कनेक्शन जो है वो देख सकते हैं आप, साफ हो चुके हैं। Voltage चेक करेंगे, पीसीबी को ऑन करेंगे, इसके अंदर Voltage देंगे। ये हमने यहाँ से Voltage दे दी है। Voltage देने के बाद दोस्तों यहाँ पे Voltage चेक करेंगे। सबसे पहले बड़े फिल्टर कैपेसिटर में मुझे उम्मीद है कि इस पर आ रही होगी, क्योंकि सीरीज बल्ब हल्का सा ग्लो हो रहा है उसके चलाने पे। तो 292 Voltage यहाँ पे डीसी के प्रेजेंट है। तो इसका मतलब क्या होता है कि हमारे जो ये ब्रिज रेक्टिफायर है ये भी ठीक है, और यहाँ की जो लाइन है ये भी ठीक है, और हमारा फिल्टर कैपेसिटर भी ठीक है, और आईसी के पास ही Voltage जारी होगी और एसएमपीएस भी हमारा ठीक हो सकता है। लेकिन जब तक हम टेस्ट ना करें कंफर्म नहीं कह सकते हैं। तो अब यहाँ पे 25 Voltage या 12 Voltage के आसपास आनी चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 13 Voltage आ रही है, तो इसका मतलब एसएमपीएस हमारी क्लियर है। ये देख सकते हैं तेरह पॉइंट एटी फाइव, ये देखिए तेरह पॉइंट पचासी Voltage बिल्कुल करेक्ट आ रही है। तो इसका मतलब एसएमपीएस अब हमारी क्लियर है। सबसे पहला काम हमारा यही होता है कि एसएमपीएस को क्लियर करना। तो एसएमपीएस ठीक है इसमें। अब हमें करना क्या है दोस्तों, इस कनेक्टर को यहाँ से बाहर निकालना है। कौन से कनेक्टर को? ये वाला कनेक्टर। इस कनेक्टर को यहाँ से बाहर निकालते हैं। काफ़ी ज़्यादा टाइट लगा हुआ है और इसका लॉक लगा हुआ है यहाँ पे। ये हमें यहाँ से निकालना होगा इस तरह से। तो हमें देखना है ये गल तो नहीं रहा है। आप देख सकते हैं सारी पिनें एकदम साफ हैं। तो इसको तो वापसी लगा देंगे हम। अब हमें देखनी पड़ेगी इन पे जो डीसी की Voltage है वे आ रही हैं नहीं आ रही हैं। इस पर कोई से पॉइंट पे 5 वोल्ट मिलेंगे। अगर हम इसकी डिटेल निकालते हैं तो 5 वोल्ट इसके आस पास ज़रूर मिलेंगी। हाँ तो यहाँ पे अभी देखते हैं तो Voltage इस पे भी नहीं मिली, इस पे भी नहीं है, इसी के वो टेस्ट पॉइंटों से पता लग जाएगा। लेकिन उससे पहले हम क्या करते हैं, इस कनेक्टर को वापसी लगाते हैं और इसका पावर बटन को जो है एक बार हम यहाँ से इसके नीचे की कटिंग करके देखते हैं, क्योंकि अगर पावर बटन भी किसी वजह से ख़राब हो रहा होगा ये तो दोस्तों ये प्रॉब्लम बन सकती है। तो यहाँ पे अभी इसकी भी कटिंग करनी पड़ेगी। अगर ये उससे भी दोस्तों नहीं ऑन होता है ना तो इसकी प्रॉब्लम ख़राब हो जाती है। तो चलिए यहाँ पे अभी अगर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा हो तो इस पे लिखा हुआ भी है नीचे की तरफ पीसीबी पे पावर की।
देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा अगर बारीक बारीक अक्षरों में यहाँ पे लिखा हुआ है पावर की अंदर की तरफ। तो इसकी ग्लू रिमूव करते हैं और ट्वीज़र लेंगे और इसको डायरेक्ट करके देखते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों ये अभी भी नहीं चली है, ये देख सकते हैं कुछ भी नहीं चला है इसके अंदर।
दोस्तों जब आपने इतना कुछ कर लिया हो ना सब कुछ, तो दोस्तों आप डिस्प्ले साइड पे जो आप यहाँ पे क्रिस्टल देख रहे हैं ना, आपको इस क्रिस्टल को चेंज करके देखना है। इसका रीज़न मैं बताता हूँ। देखिए दोस्तों होता क्या है, जिस समय हमारी सभी Voltage ok हो ना, उस समय पे क्लॉक क्रिस्टल जो होता है ये, ये अपनी वैल्यू शिफ्ट कर देता है। शिफ्ट का मतलब कैसे, जैसे इसमें मतलब हम एक एग्जांपल ले लेते हैं, इसमें 10 मेगाहर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी है। अब उसके अंदर दोस्तों हमारी टेन की दस की जगह दोस्तों तीन रह जाए, दो रह जाए, तो अगर आठ तक भी होगी तब भी चल जाएगा, थोड़ा हैंग चलेगा, दिक्कत करेगा वो, पर लेकिन चल जाएगा। लेकिन उसमें हमारी पाँच चार के आसपास चली जाए तो दोस्तों क्या होगा, पीसीबी कभी कभी चलेगी, कभी नहीं चलेगी, ठीक है। अगर एक दो रह जाए तो चलती नहीं है। तो उस कंडीशन में यहाँ से हमें इसको काट करके डिस्प्ले साइड में इस क्रिस्टल को चेंज करना होगा। अब ये क्रिस्टल कहाँ मिलेगा, चलिए मैं लेके आऊँगा, अभी आपको बताऊंगा। ये क्रिस्टल दोस्तों आपको दिल्ली में Lajpat Rai market, old Lajpat Rai market, दो सौ तिहत्तर नंबर शॉप पे मिलेगा आपको ये। और क्रिस्टल का प्राइस मैं आपको बता दूंगा दोस्तों, जब आप वहां से ख़रीदने जाओगे तो काफ़ी सस्ता है, बस थोड़ा सा जाने का हिसाब है। इसका नंबर क्या है मैं आपको बताऊंगा। देखिए ये है, इसमें मैं आपको अगर नंबर दिखाने की कोशिश करूँ तो आपको नहीं दिखेगा। तो सोलह एम बोल सकते हैं आप, सोलह एम होता है, आठ एम होता है, टेन एम होता है, फोर एम होता है, सिक्स एम होता है, तो ये इनके नंबर होते हैं। तो इसमें दोस्तों सोलह एम का डलता है हमारा इसके अंदर। तो अब देखिए दोस्तों इसकी वजह से मुझे दिल्ली जाना पड़ा, मैंने ये वीडियो को पॉज करके, मैंने इसे छोड़ करके मुझे दिल्ली जाना पड़ा स्पेशल में इस पीसीबी को बनाने के लिए, इसकी वीडियो शूट करने के लिए। तो आप देख सकते हैं मैं ये भी क्रिस्टल लाया हूँ और ये भी लाया हूँ, बीस बीस पीस मतलब सबके लिए आया हूँ, जो जो मुझे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सोलह का है। तो मैं यहाँ पे इस क्रिस्टल को निकाल लेता हूँ। जैसा पहले ऐसे तो नहीं मिलेगा, लेकिन इस तरह का लंबे वाला मिल जाएगा, लेकिन काम बिल्कुल प्रॉपर करेगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, प्रॉपर काम करेगा। और एलजी के पीसी में सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है क्रिस्टल ख़राब होने की। तो देख सकते हैं ये हमारा क्रिस्टल है दोस्तों सोलह एम का। तो इस क्रिस्टल को अब हम डालेंगे। जब आपने देख लिया हो ना भाई सारी Voltage आपकी ठीक ठाक हो, लेकिन उस समय पे भी हमारी पीसीबी नहीं चली, तो दोस्तों डिस्प्ले साइड में जो क्रिस्टल होता है ना, इसको चेंज कर दो। अगर ये भी चेंज कर दिया फिर भी नहीं चल रहा है, तो दोस्तों मेन पीसीबी के अंदर जो आईसी लगी उसके बाद लग, पास लगा होता है टेन एम का क्रिस्टल, उसे चेंज कर दो, गारंटी से आपकी पीसीबी चलनी चलनी है और चलेगी, उसमें आपको कोई नहीं रोक सकता, पीसीबी गारंटी से चलेगी।
तो दोस्तों अब देखिए हमने यहाँ पे क्रिस्टल लगा दिया है। अब इसको यहाँ पे सोल्डर करेंगे। पहले हमने इसमें एक पीसीबी का क्रिस्टल डाल के देखा था आठ एम का, वो नहीं चला इसके अंदर, मतलब चल तो रहा था, लाइट आ रही थी फिर बंद हो जा रही थी, पर वो प्रॉपर नहीं चल पा रहा था। अब हमने सोलह एम का ही हमें लाना पड़ा दिल्ली लाजपत राय मार्केट, हमें इसकी वजह से दो बार जाना पड़ा दोस्तों। दुकान नहीं मिली, फिर दूसरी बार हमने बूझी किसी से, उसने नहीं बताई सही तरीके से, लेकिन एक टेक्नीशियन थे, काफ़ी दिन से काम करते उनसे हमारा लेन देन था, बात थी काफ़ी दिन से, उन्होंने जैसे तैसे करके बता दिया रिक्वेस्ट करके। क्योंकि दोस्तों इन चीज़ों को बताता नहीं है, पता नहीं क्यों भाई ऐसा क्या है कि ये नहीं चाहते कि दूसरा बंदा ही पैसा कमाए। भाई हम चाहते हैं हर बंदा कमाए, आसानी से कमा पाए। और भाई देखिए इस पे फ़ोन नंबर लिखा हो, उस पर कॉल मत करना क्योंकि कस्टमर का है और भाई वो परेशान हो जाएगा, उससे नंबर वगैरह मांगने की कोशिश आप ना करें, उसके पास नंबर मिलेगा भी नहीं शायद आपको। तो यहाँ पे दोस्तों हम जब क्रिस्टल डाल देंगे तो यहाँ पे आपको सफाई कर लेनी है अच्छे से, इसके पिन में बीचों में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। यहाँ से हम अच्छे सफाई कर लेंगे, ठीक है। सफाई करने के बाद दोस्तों एक बार इसे थोड़ा सा पूछ लेंगे जो गंदगी है, इसे एक बार चेक कर लेंगे। अब तो हमने पीसीबी को यहाँ रख दिया है, अब इसे चेक करेंगे, पावर कॉर्ड इसमें लगाएंगे, न्यूट्रल पे न्यूट्रल, फेज पे फेज। दोस्तों हमने इतना सारा काम करके देखा लेकिन इसके अंदर नहीं चला था, काफ़ी सारा काम। ये देख सकते हैं, ये देखिए पीसीबी चल चुकी है, ये देखिए, ये देख सकते हैं पीसीबी हमारी रेडी है। तो दोस्तों इसी तरह से आप बिल्कुल ओके कर सकते हो। देखिए बंद भी हो रही है, चालू भी हो रही है। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट में जरूर बताना। काफ़ी मेहनत लगी इस वीडियो को बनाने में और काफ़ी समय लगा आपके लिए, मेहनत करके वीडियो बनाई, आपको सब कुछ बताया। तो चलिए मैं दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट में। जय हिंद, जय श्री राम।